देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है किसी भी ब्राउज़र पर, और वहाँ पर ये जो सर्च बार दिखाई देती है इस पर आपको सर्च करना है PM VISHWAKARMA YOJANA। ये आप लिखकर यहाँ पर सर्च कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहली वेबसाइट दिखाएगी पीएम विश्वकर्मा। यहाँ पर आपको पीएम विश्वकर्मा के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप यहाँ पर वेबसाइट के मेन होम पेज पर आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको लैंग्वेज का ऑप्शन है हिंदी और इंग्लिश दोनों कर सकते हैं आप। अभी यहाँ पर हिंदी में ओपन है तो हम यहाँ पर देखिए लॉगिन पर जा लॉगिन इन करें लिखा आ रहा है, इस पर जाएंगे तो ये सारा हिंदी में आ रहा है। यहाँ देख सकते हैं आप CSC लॉगिन सारा चीज़ हिंदी में है। यदि यही चीज़ आप इंग्लिश में करना चाहते हैं, यहाँ पर ये देखिए आप सरपंच के लिए ये वाला भाग आपको सिलेक्ट करना होगा, यहाँ पर आपको जाना होगा। यदि यही चीज़ आप इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो ये देखिए ऊपर की समय ऊपर की तरफ में ये भाषा लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करके अपनी लैंग्वेज चेंज कर लेना है। अब देखिए, अब आप लॉगिन पर जब जाएंगे यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन है, इस पर देखिए आपको इनलिस्ट ग्राम पंचायत प्रधान ये ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देने लगेगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं अब आपके सामने देखिए ये पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर अपना CSC ID login password मांगेगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना CSC ID और पासवर्ड डालकर साथ ही ये कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद अब यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट करना है। इसके बाद आपके सामने इनलिस्ट ग्राम पंचायत प्रधान का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। ये देखिए ये पेज आ गया है। यहाँ पर आपको डिटेल फिल करनी है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले स्टेट, आपको जिस स्टेट के ग्राम पंचायत प्रधान का लॉगिन आईडी बनाना है उनका आप यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे सबसे पहले। जैसे हम यहाँ पर मध्य प्रदेश सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है जिस डिस्ट्रिक्ट के लिए आप कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह से आप वर्ड के दो, आपके जो डिस्ट्रिक्ट है उसके शुरू के दो लेटर लिखेंगे, अक्षर लिखेंगे तो आपका डिस्ट्रिक्ट दिखाई देगा, आप वहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद देखिए ब्लॉक, आप किस ब्लॉक में जो पंचायत है उस ब्लॉक को आपको सिलेक्ट करना है, पंचायत वाली ब्लॉक को। तो यहाँ से हमने ये ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद देखिए आपको ग्राम पंचायत का ऑप्शन दिखाई देता है, यहाँ पर आपको उस पंचायत को सिलेक्ट कर लेना है जिस पंचायत के प्रधान के लिए आप लॉगिन आईडी बना रहे हैं। यहाँ पर हमने ये पंचायत सेलेक्ट कर ली। अब सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे ये देखिए आधार वेरिफिकेशन का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपका जिन ग्राम पंचायत प्रधान का आप लॉगिन आईडी बनाना चाह रहे हैं PM VISHWAKARMA YOJANA के लिए, उनका मोबाइल नंबर और उनका आधार नंबर फिल करके यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो चलिए सबसे पहले मोबाइल नंबर लिखेंगे।
ये देखिए इस तरह से मोबाइल नंबर लिख लेना है यहाँ पर आपको। इसके बाद नीचे की तरफ में देखिए आपको आधार का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आपको 12 अंकों का जो आधार नंबर है जो ग्राम पंचायत प्रधान है उनका लिखना है, आपको अपना नहीं लिखना है। ग्राम पंचायत प्रधान का यहाँ पर आधार नंबर फिल कर देंगे। चलिए फिल करते हैं। अब देखिए ये जो कैप्चा कोड दिखाई देगा आपको, वही कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। जैसा दिखाई देता है वैसा फिल करना है। स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर का ध्यान रखना है आपको यहाँ पर। इसके बाद जब आप कैप्चा कोड यहाँ पर इस तरह से फिल कर लेंगे, इसके बाद नीचे देखिए आपको एक चेक बॉक्स दिखाई देता है, उस चेक बॉक्स को आपको टिक कर देना है। ये देखिए इस तरह से चेक बॉक्स करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, एक आधार का ओटीपी उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जाएगा, जो उनके आधार पर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आया वो ओटीपी आप यहाँ पर फिल कर देंगे। चलिए अब ओटीपी फिल करेंगे। जो ओटीपी उनके मोबाइल नंबर पर आया है वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना इस तरह से। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, ये देखिए आपके सामने आधार वेरिफिकेशन का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर चेक बॉक्स पर टिक करना है और आपको उनका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करना है। तो यहाँ पर वेरीफाई बायोमेट्रिक पर क्लिक करके उनका थंब इंप्रेशन ले लेना है आपको। बायोमेट्रिक जो मशीन है आपका, चाहे वो किसी भी कंपनी का हो, आपको आरडी सर्विस के साथ उनको इनेबल करना है डिवाइस को और उसके बाद उनका थंब इंप्रेशन रखना है वहाँ पर और ओके कर देना। जैसे ही आप वेरीफाई बायोमेट्रिक पर दोबारा यहाँ पर क्लिक करेंगे, अब देखिए अब आपके सामने सेट पासवर्ड का ये ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर आपको ग्राम पंचायत की एक आईडी दिखाई देगी। इसके बाद आपको उनका एक पासवर्ड बना देना है। यहाँ पर उनसे पूछ लेना है किस तरह का वो पासवर्ड रखना चाहते हैं, वो पासवर्ड आपको यहाँ पर बनाकर उन्हें देना है। तो यहाँ पर पासवर्ड फिल करेंगे। चलिए पासवर्ड फिल कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से पासवर्ड फिल कर लेंगे। उसके बाद देखिए आपको री इंटर पासवर्ड का ऑप्शन दिखाई देता है नीचे की तरफ, तो वहाँ पर आपको यही पासवर्ड दोबारा फिर से फिल करना होगा। तो चलिए यहाँ पर फिर से पासवर्ड फिल करेंगे। जो पासवर्ड आपने ऊपर फिल किया वही आपको यहाँ पर फिल करना है और सबमिट का जो बटन आपको दिखाई दे रहा है नीचे, वहाँ पर सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए यहाँ पर सबमिट पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सिलेक्ट रोल का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको उनका रोल सिलेक्ट करना है। तो ये देखिए यहाँ पर ग्राम पंचायत आपको दिखाई देगा, ग्राम पंचायत आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर की तरफ में ग्राम पंचायत दिखेगा। हम आपको स्क्रॉल ऊपर करके दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पर ऊपर में ग्राम पंचायत लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पर आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सिलेक्ट करेंगे उसके बाद यहाँ पर उनका जो आईडी आपने वहाँ पर बनाया हुआ आपको दिखा था, वही आईडी आपको यहाँ पर फिल कर देना है और तरफ में पासवर्ड फिल करना है। पासवर्ड आपने बनाया था वही पासवर्ड फिल कर देंगे आप।
इसके बाद कैप्चा कोड फिल करेंगे और साइन इन पर क्लिक करेंगे। जैसा कैप्चा कोड दिखाई दे रहा सेम वैसे ही फिल करना है। अब साइन इन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे साइन इन नहीं होगा। ये साइन इन तब तक नहीं होगा जब तक इनका आईडी अप्रूव नहीं हो जाता। ये इनके डिपार्टमेंट के जरिए जब अप्रूव्ड हो जाएगा तो ये इस तरह से यहाँ पर लॉगिन कर पाएंगे सरपंच। तो एकदम आसान तरीका है आपको लॉगिन आईडी बनाने के लिए। तो आप क्या करेंगे, अपना जिस तरह हमने बताया इस तरह से आप अपना जो सरपंच के प्रधान, ग्राम पंचायत प्रधान है, उनकी पीएम विश्वकर्मा की लॉगिन आईडी यहाँ से बना देंगे और इसका प्रिंट निकाल कर उन्हें दे देंगे आईडी पासवर्ड लिखकर, ताकि उन्हें ध्यान रहे कि उनका आईडी पासवर्ड क्या बना। जैसे उनकी आईडी स्टार्ट होगी, चालू होगी अप्रूवल होने के बाद, वो इस तरह से यहाँ से लॉगिन कर पाएंगे। तो एकदम आसान तरीका। हमें उम्मीद है हमारी बताई हुई जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही जानकारियाँ आपको मिलती रहें। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी सी नई जानकारी के साथ।